आपने कभी ना कभी तो ये जरूर सुना होगा कि योग करने से रोग दूर होते हैं। साथ ही लोग ये भी कहते हैं कि एक्सरसाइज के लिए जिम से अच्छा ऑप्शन योग है। ऐसे में डॉक्टर भी पेशेंट के एक बेहतर स्वास्थ्य के लिए योग सजेस्ट करते हैं। लोगों के मन में अक्सर ये सवाल जरूर आता है कि क्या Kidney patient को योग करना चाहिए या नहीं। अगर हाँ, तो वे कौन से योग हैं जिसे Kidney patient के लिए बेहतरीन माना जाता है। आपको बताते चलें कि Kidney patient के लिए योग करना अच्छा होता है, जिससे कि उनकी बॉडी में स्फूर्ति बनी रहती है। लेकिन इस बारे में पेशेंट को डॉक्टर से सलाह जरूर ले लेनी चाहिए। आज हम इस वीडियो के जरिए Kidney पेशेंट्स के लिए योग के बारे में बता रहे हैं, जिसमें सबसे पहला योग है भुजंगासन। Kidney patient के लिए योग के लिए सबसे पहला ऑप्शन भुजंगासन है, जिसे इंग्लिश में कोबरा पोज भी कहते हैं। जैसा कि आप कोबरा पोज से समझ ही गए होंगे कि आपको सांप की तरह पोज बनाना है। इस योगासन में आपको जमीन में अपने हाथों के पंजों को रखना है और फिर अपनी बॉडी के ऊपर वाले हिस्से को पीछे की ओर लेकर जाना है। 15 से 20 सेकंड तक इस पोजीशन में रहकर आपको ये प्रक्रिया दोहरानी है। अगला आसन है सेतुबंध आसन। तो चलिए अब बात करते हैं दूसरे आसन सेतुबंध आसन के बारे में। इसे करने के लिए जमीन में पीठ के बल सीधा लेट जाना है और हाथ पैरों को जमीन में रखकर बॉडी के निचले हिस्से को ऊपर उठाना है। फिर इस पोजीशन में आपको 10 सेकंड तक रहना है। अगला आसन है पश्चिमोत्तान आसन। तीसरे आसन में आपको फर्श पर पैर आगे करके बैठना है। इसके बाद आपको अपने दोनों हाथों से पैर की उंगलियों को टच करना है, साथ ही अपने चेहरे को घुटने के साथ टच करना है। इस पोज में एक बार के लिए आप 10 सेकंड तक रह सकते हैं। बात करते हैं हमारे अगले आसन की, जो है नौकासन। इस आसन में बॉडी को नाव के आकार की शेप में रखना होता है। इसके लिए जमीन में बैठकर आपको पैरों को ऊपर हवा में उठाना है, फिर धीरे-धीरे हाथों को भी पैरों के पंजों के साथ लाना है। अगला आसन है सुप्त वृत्तकोण आसन। इस आसन में आपको जमीन में बैठकर या लेटकर अपने दोनों पंजों को एक साथ जोड़ना है। ये पोजीशन दिखने में कुछ तितली की तरह है, इसलिए इसे तितली मुद्रा भी कहा जाता है। ध्यान रहे कि योगासन करने से पहले किडनी या डायलिसिस पेशेंट को एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।